तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन नंबर एट क्या दिया है? In what ways the Reserve Bank of India supervise the functioning of bank why is this necessary तो सिंपल सा क्वेश्चन में हमें ये पूछा है कि जो Reserve Bank of India होता है, जो आरबीआई रहती है, वो बैंक को कैसे चेक करती है कि बैंक कैसे किसको लोन दे रहा है, कैसे जो भी फंक्शनिंग रहती है बैंक में जो भी चल रहा है, वो सब कैसे चेक करती है सुपरवाइज करती है, वो हमें पूछा गया है। और ये सुपरवाइज क्यों करती है, क्या, क्यों नेसेसरी है ये सुपरवाइज करना, क्यों ज़रूरी है, ये हमें पूछा गया है। तो स्टार्ट करते हैं अपना आंसर। तो देखो हर बार हमें आंसर पॉइंट में लिखना रहता है, तो स्टार्ट करते हैं। The Reserve Bank of India monitors the amount of money that bank loan out. पहली बात Reserve Bank of India check करती है कि बैंक कितना पैसा बाहर दे रहा है। उसके बाद and also the amount of cash balance maintain by them. और ये भी चेक करती है कि जो समझो ज़्यादा अगर पैसा दे दिया बैंक बाहर, और अगर बैंक के पास कुछ पैसा बचा नहीं, बैंक के पास अगर कुछ पैसा बचा नहीं, तो अगर कोई भी समझो कोई आदमी है जिसको ज़रूरत है पैसे की, अगर वो बैंक से पैसा निकालने आएगा जो उसके अकाउंट में सेव है, तो निकलेगा नहीं क्योंकि बैंक के पास तो पैसा ख़त्म हो गया है। इसलिए बैंक कितना है मतलब प्रॉपर अमाउंट में क्या करे, लोन आउट करे और जो बैलेंस रहे कैश बैलेंस उसके अकाउंट में मेंटेन रहे। तो ये हमें बोला गया है फर्स्ट पॉइंट में कि Reserve Bank of India check करती है कि बैंक के पास पैसा उतना बचा रहे ताकि कोई भी अगर जिसको भी मनी मनी की ज़रूरत है वो आके ले सके। अब देखते हैं हम सेकेंड पॉइंट। सेकेंड पॉइंट हमें दिया है, it also ensures that the bank give out loan not just to profiting businesses but also to small cultivators, small scale industries and small borrowers. अब देखो बैंक ये भी देखो Reserve Bank of India mainly यही चेक करती है कि जो बैंक है वो क्या करे, जो लोन देती है, जो लोन देती है वो सिर्फ बड़े बड़े बिजनेसमैन या जो भी प्रॉफिट मेकिंग बिजनेसेस हैं उसको ना दे, बल्कि सबको दे। जो छोटे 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 जो लोग रहते हैं, स्मॉल कल्टीवेटर्स रहते हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ वाले रहते हैं, स्मॉल बॉलोवर्स रहते हैं, या फिर कुछ ऐसे लोग जिनको अपना नया बिजनेस स्टार्ट करना है, तो इन सबको क्या करे वो लोन दे, ना कि इनको मना कर दे कि सिर्फ बड़े बिजनेसेस को ही लोन दे। ऐसा नहीं करना चाहिए बैंक को। इसलिए क्या करती है Reserve Bank of India check करती है, ये सब देखती है कि छोटे छोटे लोगों को भी लोन मिलता रहे। थर्ड देखते हैं, periodically bank are suppose to submit information to the RBI on the amount lent to whom and at what rate of interest. तो देखो बैंक ये भी चेक करती है, जो Reserve Bank of India है वो भी देखती है कि जो बैंक है, बैंक हर बार अपना जो भी जितने अमाउंट उसने लेंड किया किसी को, किसको लेंड किया, किस इंसान को लेंड किया वो अमाउंट, कितना अमाउंट लेंड किया और कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लेंड किया, मतलब कि बैंक ज़्यादा इंटरेस्ट तो नहीं लगा दे रही उन पर, तो ये भी चेक करती है। अब फोर्थ देखते हैं, this monitor is necessary to ensure that the equality is preserve in financial sector and the small industries are also given out an outlet to grow.
अब देखो ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट हम लोग का अब नेक्स्ट आंसर चालू हो गया है। देखो ये हमने एक्सप्लेन कर दिया है। अब वाई इज़ दिस necessary ये हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो ये नेसेसरी क्यों है? इससे क्या करती है, इक्वालिटी बनी रहती है और फाइनेंशियल सेक्टर हमारा ग्रो भी होता है। अब वो कैसे, समझो आप छोटे छोटे इंडस्ट्रीज़ को या फिर जो भी नया बिजनेस खोल रहे हैं उनको अगर आप लोन दोगे तो क्या होगा, अगर समझो उनका लोन, लोन के अमाउंट से उनका जो बिजनेस है वो चल गया, बिजनेस बढ़ गया, तो वो लोन तो रिटर्न कर देंगे। साथ ही साथ क्या होगा, इंडिया का इकोनॉमी भी ग्रो होगी, क्योंकि क्या हो रहा है, उनका बिजनेस बड़ा हो गया तो उनके पास भी पैसा आएगा, उससे इंडिया की भी इकोनॉमी ग्रो होगी। तो इससे क्या रहता है, इंडिया का भी फ़ायदा रहता है। अब देखो लास्ट पॉइंट देखते हैं। This also done to make sure that the bank do not loan do not loan out more money than they are suppose to. अब देखो बैंक जो Reserve Bank of India है वो ये भी चेक करती है कि कोई भी बैंक इतना भी ज़्यादा पैसा किसी को लोन के जैसे ना दे दे, क्योंकि एक बार ऐसा एक लफड़ा हो चुका था। वो क्या था, as this can lead to situation like the Great Depression of the nineteen thirties in USA. USA में क्या हुआ था कि एक बैंक ने मिलियन डॉलर्स में क्या किया था, पैसा लोन में दे दिया था, और वो जो लोन में पैसा दिया था वो लोन का पैसा गायब हो गया, मतलब भाग गया वो जो भी लेके भागा था, पूरा पैसा उनका गायब हो गया। इसकी वजह से जिन जो यूएसए की इकोनॉमी थी उनको क्या हुआ था, बहुत बड़ा डाउनफॉल देखने को मिला था। किसमें, नाइनटीन थर्टीज़ में। तो बैंक चेक करता है कि इतना भी ज़्यादा अमाउंट में किसी को लोन ना दे दे। तो यही है हमारे कुछ पाँच पॉइंट्स और यही इसका आंसर है। और देखो अगर आपको इस पॉइंट्स में नहीं लिखना तो ज़्यादातर आप पॉइंट्स में लिखने की कोशिश करो, नहीं लिखना तो फिर यही सेम आंसर, ये मैंने क्या किया है, एक भी पॉइंट इसका चेंज नहीं है, सिर्फ पॉइंट को हटा के पैरा पैरा कर दिया है, पैरा वाइज कर दिया है। तो जैसे भी आपको जमे वो लिख सकते हो, पॉइंट में लिखना है पॉइंट में लिखो, या पैरा वाइज लिखना है वैसे लिख सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।